उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में राष्ट्रीय सैनिक संस्था के तत्वाधान में Ramon Magsaysay awardee Stockholm water prize विजेता जल पुरुष राजेंद्र सिंह के नेतृत्व में राजस्थान के भीकमपुर से तरुण भारत संघ द्वारा शुरू की गई किसान कानून साक्षरता यात्रा के हापुड़ पहुंचने पर एक विवाह मंडप में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया, जहां मीडिया से बात करते हुए रेमन मैग्सेसे अवार्डी जल पुरुष राजेंद्र सिंह ने सरकार द्वारा बनाई गई कृषि बिल को देश के दो उद्योगपति अडानी अंबानी को लाभ पहुंचाने वाला बिल बताते हुए कहा कि देश के प्रधानमंत्री अडानी और अंबानी द्वारा बनाई गई कृषि बिल देश की जनता को थोपना चाहते हैं। यह बिल किसान विरोधी बिल तो है ही, बाकी यह बिल देश की जनता को गुलामी की तरफ ले जाने वाला बिल भी है, क्योंकि इस बिल के माध्यम से जब किसान की समस्त फसल को एक व्यक्ति द्वारा स्टॉक कर ली जाएगी तो वह अपने मनमाने दामों पर इसे बेचने का काम करेगा।
बहुत स्पष्ट तौर से जब इसका पहला पेज ही पलट कर आगे जाने लगते हैं तो लगता है कि जैसे उस ज़माने में ईस्ट इंडिया कंपनी को जो अधिकार मिल रहे थे, क्योंकि राज उस वक्त जो जिस तरह का सिस्टम था, इस सरकार ने उसी तरह के अधिकार खेती में, किसानी के इन तीनों कानूनों में इन उद्योगपतियों को, बड़ी कंपनियों को देने की व्यवस्था की है। ये जो बड़ी व्यवस्था की है, इस बड़ी व्यवस्था से ये स्पष्ट नज़र आता है कि ये कानून किसान के हित के नहीं हैं, किसान की गुलामी लाने वाले हैं। ये गुलामी का रास्ता क्या होगा, ये समझने की ज़रूरत है।
उन्होंने आगे बोलते हुए कहा कि जिस प्रकार देश में ईस्ट इंडिया कंपनी ने आकर देश में कुछ कंपनियों को लाभ पहुंचाते हुए देश को गुलामी देने का काम किया था, ठीक इसी प्रकार आज देश का प्रधानमंत्री अमित शाह के साथ मिलकर अडानी और अंबानी के इशारे पर काम करते हुए देश को गुलामी की तरफ ले जाने का काम कर रहे हैं। उनकी देश की जनता से अपील है कि वह किसानों के समर्थन में देश की आज़ादी को बचाए रखने के लिए आगे बढ़कर सरकार को इस कृषि बिल को वापस लेने में सहयोग करे तथा देश को गुलामी की ओर जाने से बचने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करे। INBCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।